CAA कानून जो है लागू कर दिया गिया है कैसे देखते हैं ये चुनावी मतर्व नेरेटिव सेट करने की कोशिश की जारी है जब भारत जब धर्म के बेस पे लग वह तो 22% वहां गई कैसे मतर्व लोक तंतर नहीं ईडी तंतर चल रहा है बिल्पल बिल्पल एडी तंतर वह चौप देख सकते हैं अंद भग्तों को नहीं तो कोई भी मोदी जी के आते पर्धान मंतरी से पेले वह भी ये काम नहीं अदा थे कोई भी हो सकता है पंगलादेश का विभाजन की कराने मे किस का हात है पाकिस्तान का हात है होता क्या अगर ऐसा कहे जाएगा कि मतलब मानली जे दंगा इरप्त हो जाता है तो वहाँ पर वही आता है सामने जिसको एक डर लगता है कि मेरे साथ कुछ बचना हो जाए। तो यहां तो ओध से लागता यहां पर नुक्सान है। यहां कोई ऐसा तो प्रेदी आपक और करेसे हैं करना हाट अ फॉल्प है। चुनाव सामने हैं CAA कानून जो है लागू कर दिया गिया है कैसे देखते हैं यह चुनावी चुनावी कोशिश की जारी है देखें लिए कानून को लेके आए अब इनके पस कोई मुद्धा नहीं बचा जेतने के लिए तो यह सामनी लेकर आ गए जिससे कि मुसलमान इसके अपोजिट दिखें पर इस वार मुसलमानों नहीं किया मतलब देखा कि इस पर प्रतिकिरिया करें और उनको हिंद्य मुसलमानी कराने का मुद्दम मिल जाएगा जैसी कि उन्होंने पिजली बार भी किया इसको भी उन्होंने क्या किया के जरीए ते इसको भी स्टॉप कर दिया अब हम क्या देख रहे हैं एक सेवंटीन की डिकेट की जब बात करते हैं तो बात देखते हैं इंद्रा गांधी की जो सरकार चली आ रही थी पहले से तो उनको कुछ मुँछ नहीं मिला था इंद्रा ग चल रहा हैं अंड वक्तों को नहीं नहीं कि पहले आप पहले घड़ा करते हैं कि सीये में परतारित हिंदु आ रहे हैं बंगलादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान से तो आप देख लीजे पाकिस्तान में पीडित हिंदू होने का कारण यह नोंने क्या बता है कि एक तो पहले यह कहते है कि भारत का विभाजन पाकिस्तान और भारत जो बटा वो धर्म के बेस पे बटा फिर अभी सबसे बड़ा सवाल तो यही है कि भारत जब धर्म के बेस पे नहीं हुआ और अगर धर्म के बेस पे वहां क्या कर रहे थे और वह तीन परसंट हो जाए एकदम से यानि कहीं भी आप जाते हैं तो फूलता फलता है अगर कोई समाज सही से सिविलाइज जाए तो ऐसा तो न इमेजिनेशन नहीं किया सकता यह ऐसा प्रोपगेंडा सिर्फ और आप देख लीजें बंगलादेश में परताडित हिंदू कैसे होगा बंगलादेश का विभाजन के करान किसका हाथ है पाकिस्तान का हाथ है लेकिन करा कौन रहा था भारत की मद्श्टा के साथ हुआ था भारत के मेडियेशन के साथ बंगलादेश का पाकिस्तान से हुआ लेकिन किस ने किया भारत ने किया या भारत ने मेडियेशन कराया अब भारत ने मेडियेशन करा के बंगलादेश को आजाद कराया या बंगलादेश अब नया देश मना बंगलादेश की यह हिमत हो सकती है कि बड़े म is दो सकती कि उसके मद्यद्धेशन वाली बात में यह पूपनानी सभी और भारत सब्सक्राइब उसकी में अघर केया है यह सब जाँ हुआ है और यह खिता जाये बाथ सब नहीं हैं कि बताली नहीं ही टॉन हैं लेकर नहीं कि बतला होना चाहिए और शबसे बड़ा होना चींगे अच्छा कोई बीचि क्या परधान-मंत्री से यहां पर जो जनता अपनी रहे रहे थे आप क्या चाहते हैं कि क्या फिर से मोधी जी आया या फिर विपक्षी यानि इंडिया गडबंदन उसमें सो कोई पर्धार मंद्री का चेहरा आना चाहिए कि अप्डेट के साथ अब तरके में माश्कार जाहिए यहां पर्धार मंद्री का चेहरा आना चाहिए